हलो एब्रिवन आज का टॉपिक है मेरे नाना जी पर हिंदी निबंध प्लीज डू सब्सक्राइब मैं चैनल मेरे नाना जी मेरे ननिहाल का एक महतोपूर हिस्सा है मेरे नाना जी का नाम हितेश शर्मा है वह एक वकील है मेरे नाना जी बहुत प्यारे और समस्दार हैं, वह घर के मुखिया हैं, वह रोज सुभे जल्दी उठकर सैर करने जाते हैं और व्यायाम भी करते हैं, उनका स्वभाव बहुत अच्छा है, वह हर काम को समय पर पूरा करते हैं, घर में सभी उनका आदर करते हैं, वहें पूरे परिवार की जरूरतों का ध्यान रखते हैं, वहें मेरे साथ खेलते भी हैं, वहें मुझे पढ़ाते हैं, वहें मुझे अच्छी आदतें और नैतिक ज्यान भी सिखाते हैं, वहें अच्छे बुरे का फर्क भी सिखाते हैं, वहें शाम को मुझे बगीचे में ज जूला जूलाने और साइकल चलाने ले जाते हैं मेरे नाना जी मुझे नए नए खिलोने और कपड़े दिलाते हैं वहें मुझे खूब मज़े करवाते हैं मेरे नाना जी के घर पर एक सुन्दर सा बगीचा है वहाँ पर उन्होंने बहुत सारे पेड़ पौधे उगा रखे ह जिनमें फूल, फल और सबजियां उगा रखी हैं वहें उनकी देखवाल करते हैं और सुभे शाम पेड़ों को पानी देते हैं मेरे नाना जी बहुत दयालू और परोपकारी हैं वहें सभी से बहुत प्यार से बात करते हैं वहें हमेशा गरीबों की मदद करते हैं सभी लोग उनका बहुत सम्मान करते हैं मेरे नाना जी मुझे बहुत प्यार करते हैं मैं छुट्टियों में मेरे नाना जी के घर जाती हूँ मुझे उनके साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगता है वहें बहुत अच्छे हैं मैं भगवान से प्राथना करती हूँ कि मेरे नाना जी को लंबी आयू और अच्छा स्वास्थे प्रदान करें थेंक्स पर वॉचिंग